हेलो फ्रेंड्स, आज है 17 अक्टूबर 2020। Current affairs की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज के 10 मोस्ट इम्पॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो का pdf आप डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक हमने इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका दे रखा है, वहां से आप इस वीडियो का pdf डाउनलोड कर सकते हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं या चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उसको प्रेस करके चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लें। साथ में बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दीजिए ताकि जब भी हम इस तरह का वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। इस चैनल पर गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड नए नए अपडेट्स आप लोगों के लिए लाते रहते हैं, साथ ही साथ आपकी तैयारी के लिए अच्छा से अच्छा स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करते हैं, तो इसलिए चैनल आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। आज का पहला क्वेश्चन है, भारत को वर्ष 2020 के असमानता घटाने की प्रतिबद्धता सूचकांक यानी commitment to reducing inequality index में 158 देशों में से कितने स्थान पर रखा गया है? तो इस समय भारत को मिला है 129वां स्थान, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। भारत को साल 2020 के असमानता घटाने के प्रतिबद्धता सूचकांक यानी commitment to reducing inequality index में 158 देशों में से 129वें स्थान पर रखा गया है, यानी हमारा देश 129वें स्थान पर है। ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरह के सूचकांक से रिलेटेड क्वेश्चन आपको एग्जाम में जरूर पूछे जाते हैं, तो आपको याद रखना है 158 देशों में से भारत को 129वें स्थान पर ये स्थान मिला है। यह सूचकांक का जो है तीसरा संस्करण है। इस सूचकांक में सबसे टॉप पर है नॉर्वे, नॉर्वे प्रथम स्थान पर है और सबसे नीचे जो है दक्षिणी सूडान है जो कि 158वें स्थान पर है। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम्स के लिए। अगला है अंतर्राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस, international day for disaster reduction में निम्नलिखित में से किस दिन मनाया जाता है? यहाँ डे पूछा गया है, तो यहाँ पर 13 अक्टूबर है, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा, 13 अक्टूबर। संयुक्त राष्ट्र द्वारा हर साल 13 अक्टूबर को विश्व स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस के रूप में मनाया जाता है। यह दिवस जोखिम जागरूकता एवं आपदा की कमी की वैश्विक संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा जोखिम जागरूकता एवं आपदा की कमी की वैश्विक संस्कृति को बढ़ाने, बढ़ावा देने हेतु आह्वान के बाद 1989 में अंतर्राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस मनाए जाने की शुरुआत की गई थी। यानी इसकी शुरुआत जो हुई थी 1989 से की गई थी और ये 13 अक्टूबर को मनाया जाता है। ये दोनों फैक्ट आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, पर्सन से रिलेटेड क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं एग्जाम्स में। मशहूर कॉस्ट्यूमर कॉस्ट्यूम डिजाइनर भानु अथैया का निधन हो गया, वो किस फिल्म के लिए उनको ऑस्कर पुरस्कार मिला था? तो उनको मिला था गांधी के लिए। ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। मशहूर कॉस्ट्यूम डिजाइनर भानु अथैया का निधन हो गया है। वह ऑस्कर जीतने वाली पहली भारतीय थी। भानु अथैया के ने रिचार्ड, रिचर्ड एटनबरो की फिल्म गांधी के लिए ऑस्कर पुरस्कार जीता था। इन्होंने कई फिल्मों में काम किया है। आमिर खान की लगान और श्रीदेवी की चांदनी के लिए भी इन्होंने अच्छा काम किया है। तो यहाँ पर याद रखना है, ये चूँकि ये पहली भारतीय हैं जिन्होंने ये ऑस्कर पुरस्कार जीता था, तो इसलिए इम्पोर्टेंट बन जाता है क्वेश्चन, और इनका भी हाल ही में निधन हो गया। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश की सरकार ने दुष्कर्म के मामलों में मृत्युदंड की सजा देने का फैसला किया है? तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये बा, बांग्लादेश ने शुरू किया है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। एक्सप्लेनेशन देखते हैं। बांग्लादेश की सरकार ने दुष्कर्म के मामलों में मृत्युदंड की सजा देने का फैसला किया है। बांग्लादेश में हिंसक दुर्घटनाओं की दुष्कर्म की घटनाओं के बढ़ते बढ़ने के कारण राजधानी ढाका में तथा अन्य जगहों में बहुत विरोध प्रदर्शन हुए हैं। मानवाधिकारों की संस्था की रिपोर्ट के अनुसार बांग्लादेश में दुष्कर्म की घटनाएं सबसे तेज हैं, यानी सबसे ज़्यादा पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा यहीं पर दुष्कर्म होते हैं, इसलिए ऐसा कदम उठाया गया है। अगला क्वेश्चन है, पद्मश्री से सम्मानित किस कुचिपुड़ी नृत्यांगना का चौंसठ वर्ष की उम्र में निधन हो गया? ये भी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आ, ये है ऑप्शन बी इसका सही आंसर है, शोभा नायडू। इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। पद्मश्री से सम्मानित प्रसिद्ध कुचिपुड़ी नृत्यांगना शोभा शोभा नायडू का निधन हो गया है। आ, उन्हें पद्मश्री के अलावा आंध्र प्रदेश सरकार और विभिन्न प्रतिष्ठित संस्थानों से भी बहुत सारे सम्मान मिल चुके हैं। यानी कह सकते हैं ये काफ़ी फेमस पर्सनालिटी थी। तो ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने किसानों के उन्नयन के लिए किसान कल्याण कोष बोर्ड स्थापित करने का फैसला किया है? तो ये केरल ने किया है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। एक्सप्लेनेशन देखते हैं। केरल सरकार ने किसानों के उन्नयन के लिए किसान कल्याण कोष बोर्ड स्थापित करने का फैसला किया है, जिसका नाम है केरल कृषक क्षमा निधि बोर्ड। मंत्रिमंडल ने डॉक्टर पी राजेंद्रन को केरल किसान कल्याण कल्याण को, कोष बोर्ड का पहले अध्यक्ष के तौर पर नियुक्त किया गया है। तो इनका नाम भी आपको याद रखना है कि इसके फर्स्ट जो है अध्यक्ष बनाए गए हैं। किसान केरल क्षमा निधि अधिनियम के तहत बागवानी, औषधि गुण वाले पौधे, नर्सरी प्रबंधन, मत्स्य पालन, पशुपालन, इस तरह से बहुत सारी चीज़ें हैं जो इसमें शामिल किया गया है। अगला क्वेश्चन है, विश्व हस्त प्रक्षालन डे यानी hand washing day, global hand washing day किस दिन मनाया जाता है? तो ये है 15 अक्टूबर, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा, 15 अक्टूबर को मनाया जाता है। इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। विश्व हस्त प्रक्षालन डे दिवस यानी प्रतिवर्ष 15 अक्टूबर को मनाया जाता है। जैसा कि आप जानते हैं इसमें हाथ वाथ धोने के लिए कहा जाता है ताकि साफ सफाई रहे। तो ये संयुक्त राष्ट्र संघ ने 15 अक्टूबर को विश्व हस्त प्रक्षालन यानी हाथ धुलाई दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है। अगला है, हाल ही में किस देश ने आर्टोन कैपिटल्स पासपोर्ट इंडेक्स 2020 के की सूची में 58वें स्थान पर है? तो ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसमें 58वें स्थान पर हमारा देश भारत है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। आर्टन कैपिटल के पासपोर्ट इंडेक्स 2020 के अनुसार भारत को विश्व के सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट सूची में 58वें स्थान पर रखा गया है। न्यूजीलैंड के इसमें इस सूची में न्यूजीलैंड सबसे ऊपर स्थान पर, दूसरे स्थान पर जापान है, फिर जर्मनी, लग्जमबर्ग, स्विट्जरलैंड, आयरलैंड, ये सब स्थान इनका स्थान आता है इसमें। तो ये आपको याद रखना है। इंडेक्स से रिलेटेड एक दो क्वेश्चन हर साल हर एग्जाम में पूछे जाते हैं, चाहे आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, चाहे स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, एसएससी, बैंकिंग, रेलवे, किसी भी कॉम्पिटिशन की तैयारी कर रहे हैं, तो वहाँ सूचकांक से रिलेटेड क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। यूपी में तो बहुत सारे चार पांच क्वेश्चन पूछे जाते हैं इसी से। तो इसको याद रखना है कि पासपोर्ट इंडेक्स में आपका आ, इंडिया का 58वां स्थान आ गया है आर्टोन कैपिटल पासपोर्ट इंडेक्स रिपोर्ट के अनुसार, जिसमें कि पहले स्थान पर आ गया है आपका न्यूजीलैंड। अगला क्वेश्चन है, वेदांता समूह की कंपनी हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड ने हाल ही में कहा है कि उन्होंने उसने जिंक स्मेल्टर संयंत्र लगाने के लिए किस राज्य सरकार के साथ समझौता किया है? तो गुजरात के साथ किया है। तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। गुजरात सरकार ने वेदांता समूह के साथ राज्य में दस हजार करोड़ रुपए के निवेश के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए, यानी समझौता किया है। अगला क्वेश्चन है, भारत को कितने साल के लिए फिर से अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का अध्यक्ष चुना है? तो ये दो साल के लिए चुना गया है, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। भारत को दो साल के लिए फिर से अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का अध्यक्ष और फ्रांस को सह अध्यक्ष के रूप में चुन लिया गया है। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की आयोजन जो वर्चुअल बैठक में, जिसमें कि 34 सदस्य देशों ने फैसला, ये फैसला लिया है। बैठक में गठबंधन के चार क्षेत्रों का प्रतिनिधित्व करने के लिए चार नए उपाध्यक्ष का भी चयन किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन सम्मेलन में ने सतत जलवायु कार्यवाही गठबंधन के माध्यम से अपने सचिवालय की पहल को भी मंजूरी दी है। तो इस तरह से ये क्वेश्चन आपका बहुत इंपॉर्टेंट हो जा रहा है। इंडिया का सिलेक्शन हुआ है दो साल के लिए अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के अध्यक्ष के रूप में, तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना है। फ्रेंड्स, इसका पीडीएफ आप डाउनलोड करना ना भूलें। इस, इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा, इसका आप पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए। और अगर आपके पास कोई क्वेरी है, कुछ पूछना चाहते हैं, तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें हमसे।
आई होप आपको काफ़ी कुछ समझ में आ गया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि daily current affairs आपको मिलता रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।